निर्धन के देली मैया अन धन लक्ष्मी गुमानी के तुरेली गुमान ए मैया गुमानी के तुरेली गुमान। आरे अली हो कुष्मांडा भवानी अंगनवा में भैली खाड़। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamta's Way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, आप लोग को जितनी मेरी माताओं बहनों के मन में जो डाउट चल रहा है कि हम माता के दो स्वरूप की पूजा किस दिन करें, यही आपके बहुत बड़े सवाल हैं। कहीं कहा जा रहा है कि चतुर्थी और पंचमी की पूजा एक साथ किया जाएगा और कहीं कहा जा रहा है कि माता मतलब तृतीया और चतुर्थी की पूजा एक साथ करेंगे, मतलब माता के तीसरे स्वरूप और चतुर्थ स्वरूप की पूजा हम एक साथ करेंगे। तो आखिर करें तो कब करें, तो इस कन्फ्यूजन को थोड़ा सा मैं इस वीडियो में दूर करूंगी। कुष्मांडा माता का नाम कुष्मांडा क्यों पड़ा, कुष्मांडा माता की पूजा हमें किस दिन करनी है और पूजा विधि क्या है, कुष्मांडा माता को भोग में हम क्या चढ़ाएंगे, किस रंग का वस्त्र पहनकर उनकी पूजा अर्चना करेंगे और माता की पूजा करते समय भोग के साथ हमें कौन सी एक छोटी चीज़ माता को प्रसन्न करने के लिए हमें अवश्य चढ़ानी चाहिए। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि देखिए, दिन शनिवार को तृतीया तिथि का टाइमिंग आप सबसे पहले जान जाइए कि कब शुरू हो रहा है और कब समाप्त हो रहा है। तो कब हमें अपनी पूजा प्रारंभ करनी है और कब समाप्त करनी है। अगर आप टाइमिंग समझ जाएंगे तो आप उसके अनुसार आप अपना पूजा कर सकते हैं और अपने दिन का चयन कर सकते हैं कि किस दिन हमें दो माता की पूजा करनी है। तो चलिए बता देती हूँ। तो देखिए, दिन शनिवार तृतीय तिथि 9 अक्टूबर सुबह माँ चंद्रघंटा की पूजा हमें सात बजकर अड़तालीस मिनट के अंदर ही कर लेनी है, जो कि मैं कल वीडियो भी डाल चुकी हूँ। तो आप सात बज के अड़तालीस मिनट तक ही तृतीया तिथि है, उसके बाद उसका समापन हो जाएगा। और जो चतुर्थी तिथि है उसके बाद शुरू हो रही है, मतलब प्रारंभ हो रही है, तो वो 10 अक्टूबर को सुबह 5 बजे तक रहेगी। इसी दौरान आपको कुष्मांडा माता की पूजा करनी है, माता के चौथे स्वरूप की। ये बात आप लोग को समझ में आ रही होगी। माता के चौथे स्वरूप की पूजा हमें चतुर्थी तिथि को करनी। नौ अक्टूबर दिन शनिवार को सात बज के अड़तालीस मिनट के बाद जो है हमारे चतुर्थी तिथि शुरू हो जा रही है। उसके बाद पूरे दिन चतुर्थी है और 10 अक्टूबर सुबह पाँच बजे तक है। तो इसी दौरान आप देख लीजिए कि आपको चतुर्थी की पूजा 10 अक्टूबर को करनी है या आपको शनिवार 9 अक्टूबर को करनी है। आप चाहें तो 9 अक्टूबर को भी माता के चौथे स्वरूप कुष्मांडा माता की पूजा आप 9 अक्टूबर को भी दिन शनिवार को भी कर सकते हैं। अगर 10 अक्टूबर को करना चाहते हैं तो सुबह 5 बजे तक ही कर लीजिएगा, क्योंकि उसके बाद पंचमी तिथि की शुरुआत हो जाएगी। अभी आपके जितने डाउट हैं क्लियर हो गए। आप 9 को भी कर सकते हैं या आप 10 को भी कर सकती हैं। यही है कि 10 को थोड़ा जल्दी करनी पड़ेगी, मतलब 5 बजे से पहले अगर संभव हो सके तो आप कर सकती हैं। रही पाठ की बात, तो देखिए पाठ आपको ये 8 दिवसीय नवरात्रि है तो पाठ आपको किसी न किसी एक दिन पाठ के लिए देखिए कोई समय नहीं बना है। आप चाहें तो एक दिन में 2 बार भी पाठ कर सकते हैं, या आप चाहें तो आधा आधा करके या एक एक दिन, मतलब अपने अनुसार जितना आपसे हो सके उस प्रकार से भी पाठ कर सकते हैं। अगर सक्षम है तो 2 पाठ एक दिन भी कर सकते हैं, या आधा आधा करके कई पार्ट्स में अलग अलग भागों में भी आप पाठ कर सकते हैं। इसके लिए कोई चिंता वाली बात नहीं है। लेकिन रही कंफ्यूजन आप लोग की यही थी कि चतुर्थी माता की पूजा जो चतुर्थी तिथि है, माता का चौथा स्वरूप है, उनकी पूजा हम 10 को करें या 9 को करें। तो आपको मैं समय बता दी कि आप 9 अक्टूबर को भी कर सकते हैं और 10 को भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे जान लेते हैं कि माता का नाम कुष्मांडा क्यों पड़ा। तो ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण देवी का नाम कुष्मांडा पड़ा और उन्हें कुष्मांडा नाम से जाना जाता है। जब सृष्टि नहीं थी तब इन्हीं देवी ने अपने हाथ से ब्रह्मांड की रचना की थी। इन्हें सृष्टि के आदि शक्ति और आदि स्वरूपा के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए आगे पूजा विधि जान लेते हैं। तो आपको ऐसे तो आइडिया हो भी गया होगा कि माता की पूजा विधि हमें सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर अच्छे से साफ सुथरा कपड़ा पहन लेनी है और वस्त्र में हमें नारंगी रंग का वस्त्र धारण करके माता की पूजा अर्चना करनी है। अगर नारंगी है तो ज़रूर पहनिए, नहीं है तो लाल वस्त्र मतलब आप नवरात्र के दौरान पहनकर माता की पूजा कर सकती हैं। दूसरी चीज़ क्या हो गई कि भोग में हमें माता को क्या चढ़ानी है, तो भोग में हमें माता को कुष्मांडा माता के लिए मालपुआ का भोग हमें उस दिन चढ़ानी है। तो सिर्फ आपको कुष्मांडा माता के लिए ही अपने घर में भोग बनानी है, मतलब तलनी है। उसके आगे पूरे नवरात्र के दौरान हमें पूड़ी वगैरह अपने घर में, पराठा आप खा सकते हैं लेकिन पूड़ी वगैरह हमें नहीं तलनी चाहिए, क्योंकि अष्टमी और नवमी के दिन हमें मतलब उसी दिन पूड़ी और पकवान बनाकर कन्याओं को हम लोग खिलाते हैं और माता को सबसे पहले पूड़ी, खीर, हलवे का हम भोग लगाते हैं। अगर आप चाह रहे हैं तो माता को मालपुआ बनाकर उस दिन भोग लगा सकती हैं। उसके आगे ध्यान रखिएगा कि आपसे ये गलती ना हो, पूड़ी अपने घर में मत तलिएगा, थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा। अष्टमी और नवमी के दिन आप पूड़ी बनाइएगा। ये भी हो गया। और आगे आपको मालपुआ के साथ कौन सी ऐसी चीज़ माता को बहुत अधिक प्रिय है और उन्हें प्रसन्न करने के लिए हमें माता को अर्पित करनी है, वो है इलायची। जो हरी वाली इलायची आती है ना, मसाले वाली, काली वाली नहीं, हरी वाली इलायची आप माता को भोग में ज़रूर चढ़ाइएगा और पुआ के साथ। और उसके आगे लौंग तो चढ़ानी ही है, आपको मालूम है माता को ये इन सभी चीज़ों से छांक दिया जाता है, उनको अर्पित किया जाता है। तो आप बाकी दिन तो आप लौंग चढ़ाते ही हैं, जो मैं पहले ही बता चुकी हूँ, लेकिन इलायची आपको कुष्मांडा माता को अवश्य चढ़ानी चाहिए। तो ये हो गया भोग का भी। आगे जान लेते हैं कि माता की पूजा विधि में फूल हमें लाल रंग का गुड़हल का फूल मिले, गुलाब का फूल मिले तो आप माता को ज़रूर चढ़ा सकती हैं। तो इस प्रकार से आप फूल चढ़ा सकती हैं और आप माता की पूजा में तिलक लगाकर उनको पूरा श्रृंगार करके आप खुद भी अच्छे से तैयार होकर माता की पूजा अर्चना कीजिए। और एक चीज़ आप लोग को मैं बता देती हूँ, उस दिन बताई भी थी कल के वीडियो में कि अगर कलश आपका जो है पानी उसमें से निकल रहा है, लीक कर रहा है, तो आप कलश बदल दीजिएगा, लेकिन जो पहले वाला कलश है उसको आप वहाँ से मत हटाइएगा, उस कलश को भी आप वहीं रहने दीजिएगा साथ में, क्योंकि वो पहले वाले जो कलश जो लीक कर रहा है उसको वहाँ से हटाना भी शुभ नहीं होता, तो आप कभी मत हटाइएगा, दोनों कलश वहीं पड़े रहेंगे। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा पानी लीक कर रहा है तो आपको कलश बदल लेनी चाहिए। तो ये भी मैं आपकी जो चिंता थी वो दूर कर दी। इस प्रकार से आप कर लीजिएगा और माता देवी कुष्मांडा की स्तुति कीजिए, उनको प्रसन्न कीजिए। ऐसा माना जाता है कि माता की पूजा अर्चना करने से चौथे दिन माता की हम पूजा करते हैं, चौथे स्वरूप की पूजा में हम माता कुष्मांडा की पूजा करते हैं, तो आप ना शत्रु भी दूर रहते हैं और हमारे स्वास्थ्य के ऊपर भी कहीं कोई मतलब समस्याएं उत्पन्न नहीं होती हैं, हमारा स्वास्थ्य भी सही रहता है अगर माता कुष्मांडा की हम पूजा अर्चना करते हैं तो। तो इस प्रकार से आपको करनी चाहिए। तो आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोग को थोड़ा सा लाभ मिलेगा। तो फिर मिलती हूँ स्कंद माता के वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और प्रेम से बोलिए जय माता दी।